हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। होली के त्यौहार पर चटपटी चाट ना बने ये तो हो ही नहीं सकता, और कोई भी चाट बनाए बिना चटनी के तो चाट अधूरी ही रहती है। तो आज मैं आपसे ऐसी चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आप कम समय रहते भी बना सकते हैं और इसे लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको बिना इमली बिना चीनी के बनाई गई ये चटपटी चटनी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इस चटपटी चटनी को बनाने के लिए हम ले लेंगे अंगूर। जी हाँ फ्रेंड्स, ये चटनी हम इमली से नहीं बल्कि अंगूर से बनाएंगे और अंगूर से बनाई गई ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और कम समय में बन कर के तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने एक किलो अंगूर लिए हैं और अंगूर आप कोई भी वैरायटी के ले सकते हैं। सबसे पहले हम अंगूरों को अच्छे से धोएंगे। अंगूर पहले ही धो कर के ना रखें। जब आप चटनी बनाने वाले हों यानी आप उनका इस्तेमाल करने वाले हों तभी अंगूरों को धोना शुरू करें, क्योंकि यदि अंगूर आप धोकर पहले ही रख देते हैं ना तो जहाँ से हम अंगूर को तोड़ते हैं डंठल से वो हिस्सा फिर काला पड़ने लगता है। इसलिए मैंने अभी के अभी अंगूर हैं वो अच्छे से इस बड़े बर्तन के अंदर पानी डालकर धो लिए हैं। बीच में एक बार मैंने पानी चेंज कर दिया था। तो जब अंगूर अच्छे से धुल जाएँ तो इनको पानी से निकाल कर हम डायरेक्ट डालेंगे एक ग्राइंडर जार के अंदर। तो ये सारे अंगूर मैं इस ग्राइंडर जार में ऐड कर रही हूँ और अंगूर में वैसे तो ढेर सारा पानी होता है, बहुत ही इसीलिए ग्राइंड हो जाते हैं, लेकिन फिर भी मैं लगभग आधा कप पानी इन्हें अच्छे से ग्राइंड करने के लिए और डाल रही हूँ। तो यहाँ पर अंगूर हैं वो अच्छे से मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये मैंने अंगूर का जूस बना करके तैयार कर लिया है और अब हम इसे छान लेंगे। तो छानने के लिए एक दूसरे बर्तन के ऊपर मैंने इस तरह की मोटे छेद वाली छलनी का इस्तेमाल किया है। तो बस ये सारा जूस इस छलनी में डालेंगे और अच्छे से छान लेंगे। तो अब Spatula की हेल्प से इसे हम थोड़ा सा ऐसे चला लेते हैं, क्योंकि जो छिलका होता है ना वो बीच में आ जाता है छनते समय। तो इसे ऐसे चलाएंगे तो बहुत ही ईजीली जूस अलग हो जाएगा और छिलका अलग हो जाएगा। इस छिलके को हम डिस्कार्ड कर देंगे और अब इस बचे हुए जूस में हम ऐड करेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर से जो चटनी बनेगी वो थिक भी होगी और उसका बहुत ही अच्छा ग्लेज आएगा चटनी में और खाने में चटनी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। तो यहाँ पर कॉर्नफ्लावर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब लेंगे एक पैन और पैन में ऐड करेंगे एक कप गुड़। तो इस चटनी को मीठा करने के लिए एक कप गुड़ सफिशिएंट है, यानी आप एक किलो अंगूर की चटनी बना रहे हैं तो उसमें एक कप गुड़ का इस्तेमाल करें। हम ये चटनी बिना चीनी के बनाएंगे, इससे ये चटनी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी होती है और हेल्दी भी होती है।
एक कप गुड़ में हमने एक कप पानी डालकर गुड़ को मेल्ट कर लिया है। तो बस यहाँ पर हमें कोई चाशनी वगैरह नहीं बनानी है, गुड़ को हमें अलग से मेल्ट करना है ताकि हम इजीली इसे छान पाएँ। तो यहाँ पर गुड़ बढ़िया से मेल्ट हो गया है, तो इसे कर देते हैं साइड में और एक दूसरे कढ़ाई लेकर इसमें एक से दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसके अंदर सबसे पहले हम चुटकी भर हींग डालेंगे। हींग से चटनी का टेस्ट भी बढ़ जाता है, साथ ही जब हम चटनी चाट के ऊपर डालते हैं तो ये डाइजेशन में भी बहुत हेल्पफुल होती है। तो इस वजह से यदि हम चाट वगैरह खा भी रहे हैं या दही भल्ले बना रहे हैं उस पर भी ये चटनी डाल रहे हैं तो वो हमें इजीली डाइजेस्ट भी हो जाता है। अब जो हमने गुड़ मेल्ट करके रखा था उसे छानते हुए हम इस कढ़ाई में ही ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा मैं इसे चला लेती हूँ। और अब इस गुड़ की चाशनी के साथ साथ ही हमने जो कॉर्नफ्लोर मिला के अंगूर का जूस रखा था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। तो यदि कॉर्नफ्लोर नीचे बैठ गया है तो एक बार इसे थोड़ा सा चला लें और फिर जैसे ही कढ़ाई के अंदर हम ये अंगूर का जूस डालेंगे इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक ये थोड़ा थिकना हो जाए और इसमें एक उबाल ना आ जाए। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट में ही बढ़िया से सारी चीज़ें गर्म हो जाएंगी और गर्म होते ही ये धीरे धीरे पकना स्टार्ट हो जाएगा और गाढ़ा भी हो जाएगा। शुरुआत में आपको जब ये नहीं पकता है तब काफ़ी सारे झाग दिखाई देंगे, लेकिन जैसे जैसे ये पकना शुरू कर देगा वैसे वैसे ये झाग सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। इमली की चटनी जब हम बनाते हैं तो उसमें इमली को साफ़ करना, उसके बीज हटाना, उसके रेशे अलग करना, ये काफ़ी सारा झंझट हमें करना पड़ता है। यानी जितने में हम इमली साफ़ करते हैं, उसे गलाते हैं, उससे बहुत ही कम समय में ये अंगूर की चटनी बन करके तैयार हो जाती है और आपको टेस्ट से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी है। तो आप ज़रूर से एक बार ये चटनी बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं मुझे इसे पकाते हुए। तो अब आप देख सकते हैं ये काफ़ी थिक हो गया है और साथ ही झाग भी सारे ख़त्म हो गए हैं। तो अब दो से तीन मिनट हम इसे और पका लेते हैं ताकि एक बढ़िया सा बॉयल आ जाए। और जैसे जैसे ये पकती रहती है चटनी वैसे वैसे इसमें शाइन भी आती रहती है। तो इससे भी आपको पता चल जाएगा कि जो चटनी है वो हमारी अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ पाउडर मसाले और पाउडर मसाले डालने के बाद चार से पाँच मिनट इस चटनी को और पका लेंगे ताकि वो भी अच्छे से इस चटनी में घुल मिल जाए और पक जाए। मसालों में हम लेंगे एक चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चम्मच लेंगे सौंफ का पाउडर। और यदि आप सौंफ का पाउडर नहीं लेते हैं तो जिस समय हमने हींग ऐड की थी तेल के अंदर उस समय आप साबुत सौंफ भी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच सूखी अदरक का पाउडर यानी सौंठ का पाउडर ऐड करेंगे और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ताकि चटनी तीखी भी ना हो और इसका कलर भी बहुत अच्छा आए। इसी के साथ थोड़ा सा तीखापन लाने के लिए हम एक चम्मच इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और चटनी को एक्स्ट्रा चटपटी बनाने के लिए इसमें एक चम्मच आमचूर का पाउडर या फिर चाट मसाला ऐड कर लें।
इसी के साथ इसमें आधा चम्मच डालेंगे काला नमक और स्वाद के अनुसार नॉर्मल नमक डालकर सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब जैसे जैसे ये मसाले चटनी के अंदर पकेंगे, चटनी का कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा, साथ ही इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगेगी। तो यहाँ पर देखिए हमने ना ही अलग से कोई आर्टिफिशियल कलर का इस्तेमाल किया है, फिर भी आप देख सकते हैं चटनी का कलर कितना बढ़िया आया है। तो बस अब मसाले डालकर हम पाँच मिनट के लिए इस चटनी को और पका लेते हैं। तो देखिए धीरे धीरे जो चटनी है वो भी थिक हो रही है। तो हमें हल्की सी थिक चटनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक भी इसे नहीं करना है क्योंकि जब चटनी रूम टेम्परेचर पर आती है तो ये थोड़ी और थिक हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब चटनी में बहुत ही अच्छी शाइन आ गई है और अच्छे से ये पक गई है। पहले शुरुआत में बहुत बबल्स इसमें दिखाई दे रहे थे, अब इसमें बिल्कुल भी बबल्स नहीं है। और इस तरह से Spatula से जब हम इसे गिरा रहे हैं तो एक धार इसमें बन रही है जो कि एकदम ट्रांसपेरेंट है। तो अब इस चटनी में हम एक चम्मच Muskmelon Seeds ऐड करेंगे। तो इन्हें मैं थोड़ा रोस्ट करके ले रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। अब चटनी कितनी हमें पकानी है उसको जानने के लिए आप ये करें कि कोई भी चम्मच आप इस तरह की ले लें। तो ऐसे गिराने से ही आपको पता लग रहा है कि चटनी हमारी कितनी थिक हो गई है। और दूसरा, यदि ऐसे नहीं पता लगता है तो आप इसके उल्टे साइड में देखें तो देखिए कैसी एक लेयर बन रही है और उंगली इस पर चला रहे हैं तो ये लेयर आपस में मिक्स नहीं हो रही है, बीच में गैप बरकरार है। तो बस इसी तरह की चटनी हमें पका करके तैयार करनी है। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है और ये रोस्टेड Muskmelon Seeds मैं इसमें ऐड करके बढ़िया से मिक्स कर रही हूँ। तो त्योहारों पर हम सब बहुत बिजी हो जाते हैं, एक्स्ट्रा कई चीज़ें भी हमें खाने के लिए बनानी होती हैं, खास करके होली और दिवाली जैसे त्योहारों पर। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी तैयारी हम पहले ही करके रख सकते हैं और ऐन वक्त पर इनका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। और इस एक चटनी से हम कई तरह की चाट भी बना सकते हैं। चाहें तो समोसे कचौरी के साथ भी इस चटनी को सर्व किया जा सकता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी चटपटी अंगूर की चटनी बनकर के तैयार है। इस चटनी को अच्छे से ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में लंबे समय तक स्टोर भी किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको चटनी बनाने का ये नया आइडिया, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि चटनी बनाने की ये नई रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसी ही और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।